हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। सो फाइनली KVS की तरफ से एक बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छी न्यूज़ हमारे सामने आई है। अभी देखिए, हम लोग यहाँ पे रिजल्ट को लेके परेशान थे कि हमारा रिजल्ट कब अनाउंस होगा, क्या डायरेक्ट हमारी भी इंटरव्यू लिस्ट आएगी और कितने नंबर पे कट ऑफ आपकी जा सकती है। तो देखिए, इसी बीच यहाँ पर हमारे सामने आज की डेट में यहाँ पे एक नया नोटिस रिलीज़ किया गया है, जिसके अंदर हमें बताया गया है कि KVS के अंदर जो आपकी कुछ पोस्ट थी, जैसे कि यहाँ पे पीआरटी की पोस्ट हो गई, इसके अलावा यहाँ पे पीआरटी के अलावा यहाँ पे जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट की, लाइब्रेरियन की, जो कि आपके मल्टीपल शिफ्ट में हुए थे, जो एग्ज़ाम आपके मल्टीपल शिफ्ट में हुए थे, इनमें अब नॉर्मलाइजेशन होगा। इस चीज़ को यहाँ पे कंफर्म कर दिया गया है। अभी तक तो देखिए यहाँ पे बहुत सारे कैंडिडेट इस तरीके से परेशान थे कि बाकी जो रिज़ल्ट है उनका हमें डिक्लेरेशन नहीं मिल रहा, उनका चीज़ें क्लियर नहीं है, तो क्या KVS में यहाँ पे पीआरटी में या फिर मल्टीपल शिफ्ट में जो एग्ज़ाम हुए हैं उनकी क्लियरिटी होगी या नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पे अब रिजल्ट डिले का जो एक्चुअल रीज़न है आपके सामने आ गया है। यहाँ पे अब पता चल गया है कि नॉर्मलाइजेशन होगा। अब देखिए नॉर्मलाइजेशन KVS में पहले भी हुआ है और नॉर्मलाइजेशन का बेस वही रखा गया है कि सारे शिफ्ट में से एक को आपका यहाँ पे बेस शिफ्ट यहाँ पे ले लिया जाएगा और इस शिफ्ट के आधार पर आपके वो शिफ्ट जो आपके टफ आए होंगे उसमें यहाँ पे मार्क्स ऐड होंगे और इस तरीके से यहाँ पर सभी को इक्वालिटी या फिर आप कह लीजिए सभी को बराबर तरीके से यहाँ पे ट्रीट किया जाएगा। अब आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि आपका शिफ्ट टफ आया था इस वजह से आपका स्कोर थोड़ा नीचे रह गया, या फिर आप किसी ऐसे शिफ्ट में पेपर दे के आए जहाँ पे पैडागॉजी के क्वेश्चन आपको समझ में ही नहीं आए, तो ये सभी प्रॉब्लम आपकी दूर होने वाली है और ये नोटिस आप मेरे साइड में देख सकते हैं। अभी देखिए नॉर्मलाइजेशन होगा इस बारे में बताया गया है, अभी कैसे होगा इसमें मैंने ऑलरेडी एक वीडियो यहाँ पे पोस्ट की थी जो कि आप लोगों ने देखी भी है। अगर आप लोगों ने नहीं देखी तो मेरे साथ मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़ सकते हो, जिसमें मैंने आप लोगों के साथ जो नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला अपनाया जाएगा वो आपके साथ यहाँ पे शेयर किया था। ये फॉर्मूला ऑलरेडी KVS द्वारा अपनाया गया है पहले भी, तो यही फॉर्मूला यहाँ पे अपनाया जाएगा। I hope ये वीडियो से आप मोटिवेट हुए हो और कहीं ना कहीं जिसका स्कोर यहाँ पे आप कह लीजिए कि 115 से लेकर आपका 125 के बीच में था, अब इनकी होप जो है यहाँ पे बढ़ गई है, क्योंकि अगर आप ऐसे शिफ्ट में लाई करते हो जो कि KVS द्वारा माना जाएगा कि ये टफ थी, तो आपके मार्क्स यहाँ पे इंक्रीज भी होंगे और कहीं ना कहीं आप कट ऑफ रेंज में यहाँ पे आ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। इसके अलावा आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हो जिसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट अपडेट देते रहती हूँ। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.